Good afternoon, friends. Welcome you all. You're watching Ajay Blog Lovers channels, and today we are going to discuss about crude oil के इंट्राडे के लेवल्स क्या रहेंगे, क्रूड ऑयल का डेली मूवमेंट कैसा रहेगा आज का, क्रूड ऑयल में आने वाले टाइम में क्या लेवल्स रहेंगे, क्रूड ऑयल के मंडे के क्या लेवल्स रहेंगे, उसके बारे में एनालिसिस करेंगे। अभी हो रहा है बज, एक बजकर आठ मिनट दोस्तों, और अभी जो न्यूज़ आई है उसके बेसिस पे हम एनालिसिस करेंगे कि क्या आगे लेवल्स दिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। और रिस्क मैनेजमेंट, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, क्रूड ऑयल नेचुरल गैस में अगर आप रिस्क मैनेजमेंट नहीं करते हैं तो आपको नहीं पता, आप न, कुछ भी नहीं कर पाएंगे, राइट, ठीक है ना। टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों this is Ajay and you are watching Ajay blog lovers channel. अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के इस तरह की घंटी दिखेगी उसको दबा के सेलेक्ट ऑल करना ना भूले। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ। वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए दोस्तों। काफ़ी लोग मुझसे पूछे दोस्तों, काफ़ी लोग सब्सक्राइबर्स लोग पूछ रहे हैं, शायद मुझे लगता है जो नए व्यूवर्स हैं उनको भी लग रहा होगा कि यार एक दिन तो इतना ऊपर जाता है क्रूड ऑयल, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे जाता है। नेचुरल गैस में भी यही हाल चल रहा है, काफ़ी लोग कंफ्यूज है। इसीलिए दोस्तों मैंने कहा है आपको, ठीक है ना, क्योंकि ये जो सेंटिमेंट बेसिस ड्रिवन हो रहा है आपको पता ही है, क्योंकि कोई किसी कोई भरोसा नहीं कि कब क्रूड ऑयल चार परसेंट नीचे चला जाए, कब छः परसेंट ऊपर चला जाए, राइट। तो इसके लिए मैंने एक रिस्क मैनेजमेंट की स्ट्रैटेजी ईजाद की दोस्तों। हम उस स्ट्रैटेजी को फॉलो करके हमने काफ़ी सारा अ, मतलब काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रेड किए हैं, लेवल्स निकाले, राइट। तो रिस्क मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे दोस्तों, राइट। तो जल्दी से आ जाते हैं सबसे पहले न्यूज़ पे। तो दोस्तों देखो, न्यूज़ में आपको कुछ न्यूज़ बता रहा हूँ जो क्रूड ऑयल, अ, से रिलेटेड है और पूरे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है, राइट। तो हम आ जाते हैं ब्लूमबर्ग में। देखो तो सिंगापुर में हो गई है काफ़ी सारी, अ, प्रॉपर्टी की वैल्यू डबल, ठीक है ना। वहाँ पे महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अभी आपने देखा होगा आरबीआई ने रेपो रेट हाइक की है। India's RBI deliver half point hike to rein inflations. तो देखिए दोस्तों ये हाइक होने ही वाली है। कितनी हाइक हो चुकी है, मुझे लगता है यूएस ने न जाने कितनी फेड हाइक कर दी है और आरबीआई ने अभी की है। फिर आने वाले टाइम में हो सकता है कोई और हाइक हो जाए। तो आपको इस चीज़ से तो पता चल ही गया होगा दोस्तों, ठीक है ना, कि इन्फ्लेशंस अभी रुकने वाली नहीं है दोस्तों। इन्फ्लेशन रुकने वाली नहीं है तो आपको पता ही है स्लो डाउन और रिसेशन कभी भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है ना। तो काफ़ी सारी चीज़ें चाइना में देखो युआन की जो करेंसी बहुत नीचे आ गई है, राइट। तो इनका क्या फ़र्क पड़ता है। अब मैं अब मैं बोल रहा हूँ कि चाइना की युआन की करेंसी से आपको क्या मतलब है क्रूड ऑयल का। तो दोस्तों हर चीज़ लिंक होती है, थोड़ा समझने की कोशिश करिए, अपने दिमाग पे जोर डालिए, अपने दिमाग में जो दूसरा द्रव्य होता है उसको <laughs> बढ़ाने की कोशिश करिए, तो आपको ज़्यादा पता चल जाएगा कि युआन क्या होती है दोस्तों। जैसे हमारी इंडियन करेंसी है, अ, एक तो आपको पहले बता दूं कि जो सबसे बड़ी इंपोर्टर है क्रूड ऑयल की ऑल ओवर द वर्ल्ड वो है चाइना, और उसके बाद आता है इंडिया का नंबर। तो अब मैं जब कह रहा हूँ कि चाइना की युआन करेंसी कमज़ोर हो रही है, तो आपको पता है उससे क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जब चाइना इंपोर्ट करता है कोई चीज़ को, राइट, ठीक है ना, तो उसको फिर ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं डॉलर में, करेक्ट, राइट। लेकिन जब वो एक्सपोर्ट करता है ठीक है ना, तो उसको फायदा होता है। तो यहाँ पे चाइना को फायदा ज्यादा होगा। क्यों फायदा होगा? देखो इंडिया में बायलैटरल ट्रेड अगर मैं बात करूँ, बायलैटरल मतलब ट्रेड डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट अगर आपको नहीं पता है तो हम कितना इंपोर्ट करते हैं कितना एक्सपोर्ट, तो बाद में अगर हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट करें तो कितना हमारे पास आता है, माइनस में आता है, मतलब वो इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं या एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, तो उसको बोलते हैं हम ट्रेड डेफिसिट। अगर ट्रेड डेफिसिट इंडिया में जो अभी करंट कंडीशन में है वो क्या है कि हम इम्पोर्ट ज़्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट कम करते हैं, तो उस कंडीशन में अगर डॉलर ऊपर है तो हमें बहुत भारी नुकसान है। लेकिन चाइना में दूसरी ये प्रॉब्लम, अगर चाइना में युआन वीक हुआ तो उसका मतलब ये है कि चाइना क्योंकि इंपोर्ट तो कम करता है, चाइना हम सबको पता है मैन्युफैक्चरिंग हब है, तो वो एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है, राइट। तो एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है तो वो फिर उसको जब एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है डॉलर की प्राइस है तो उसको जो इंटरनेशनल मार्केट से है वो ज़्यादा पैसा मिलेगा क्योंकि डॉलर की प्राइस ऊपर है, राइट, और डॉलर में ही ट्रांजेक्शन हो रहा है। तो ये सबसे बड़ा फायदा चाइना की इकोनॉमी को है। तो चाइना बहुत अच्छे तरीके से खेल रहा है दोस्तों, राइट, प्ले कर रहा है इस मार्केट में भी। तो अब मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, मैंने ये न्यूज़ क्यों होती, लेकिन चाइना क्रूड ऑयल अभी भी बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करता है। जब हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं और डॉलर ऊपर जा रहा होता है तो इंडियन इकोनॉमी को नुकसान पहुंचता है। जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस होती है वो फर्दर डाउन जाती है दोस्तों। ये एक इकोनॉमिक कंसेप्ट है, ठीक है ना, सप्लाई डिमांड का इकोनॉमिक कंसेप्ट है। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट क्रूड ऑयल में क्या न्यूज़ आई है, तो हम आ जाते हैं crude oil price dot com पे दोस्तों। तो देखो, oil prices on track for the first quarterly loss since major commentators see looming oil prices spikes. I mean कब से ये न्यूज़ आ रही है, कितना टाइम हो गया ये न्यूज़ का आया हुआ है कि ऑयल में स्पाइक होगा, स्पाइक होगा। मुझे कहाँ दिख रहा है स्पाइक? हम प्राइस पे जाते हैं, आपको 82, ये कोई स्पाइक होता है 1.05% का, राइट, ठीक है ना। तो कोई स्पाइक स्पाइक नहीं है दोस्तों, लेकिन हाँ ओपेक की मीटिंग्स आ रही है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि ओपेक की मीटिंग आने से पहले आपको, और दूसरी सबसे बड़ी जो न्यूज़ बता रहा हूँ मैं आपको, जो मैंने अपने थंबनेल में लगाई है, US plan to power 100% of its flight with renewable jet fuel. मैंने आपको पहले भी बोला है, नेचुरल गैस के वीडियो बनाया मैंने, इतने सारे वीडियोस बनाए हैं क्रूड ऑयल के, बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाए। स्पेशली अगर आप ये वीडियो देखें, ये वाले वीडियोस, ये वाले, ये दोनों वीडियोस देखें तो आपको पता चल जाएगा कि मैं क्या बोलने वाला हूँ दोस्तों, राइट। तो मैंने आपको क्या बताया था इन वीडियो में, मैंने इन वीडियो में ये बताया था दोस्तों कि अमेरिका क्या कर रहा है, नेचुरल गैस का, नेचुरल गैस ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करने की कोशिश नहीं कर रहा है क्योंकि रशिया ने बंद कर दिया, वो देख रहा है नेचुरल गैस के अल्टरनेटिव। उसी तरीके से यूएस अब क्रूड ऑयल में क्या देख रहा है, क्योंकि पता चल चुका है, पहले से भी पता था, लेकिन क्या होता है ना, जब कुछ चीज़ स्ट्राइक करती है, अपने सर पे आ जाती है, तो फिर हमको ज़्यादा सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। तो यूएस ने क्या किया है, देखो 100% of its flight with renewable jet fuel, मतलब गजब है यार, मतलब यूएस बहुत बहुत ज़्यादा कुछ कर रहा है। पहले वाइंड एनर्जी, फिर सोलर एनर्जी, और फिर न जाने क्या कौन कौन सी एनर्जीज, मतलब अल्टरनेटिव ऑप्शंस बना रहा है। अभी देखो plan to power 100% of its flights with renewable jet fuel. अब ये क्या होता है इसके बारे में मैं आपको पहले इंग्लिश में बताता हूँ, फिर हिंदी में अनुवाद करके बताऊंगा। Renewable jet fuel currently accounts for only 0.1% of aviation fuel. अभी तक जो ये रिन्यूएबल जेट फ्यूल हम यूज करते हैं वो सिर्फ 0.1% है, मतलब ना के बराबर है, right. A percentage that need to increase to 5% by According to the IEA estimates. To achieve the necessary growth in renewable jet fuel, cost will have to fall, governments will have to offer incentive for switching to it, and greater diversification of feedstock is required. The US Department of Energy has released a roadmap, ठीक है ना। Several world's powers are launching renewable jet in case to. ये देखो दोस्तों, ये वही बात होती है जैसे कि हम एथेनॉल, आपको पता होगा जो गन्ने से हम एथेनॉल बना के जो, अ, पेट्रोल्स वगैरह में मिला रहे हैं, जिसकी वजह से इन, जो इंडिया है उनको क्रूड ऑयल 10% कम इंपोर्ट करना पड़ रहा है। तो एथेनॉल करके एक होता है, ठीक है ना, वो हम मिलाते हैं। जैसे अगर मान लो 100%, अ, कोई, अ, क्रूड ऑयल से हमने बाई प्रोडक्ट बनाया, जैसे पेट्रोल हो गया, पेट्रोल 100% है तो उसमें हम क्या करेंगे, 10% एथेनॉल मिलाएंगे और 90% पेट्रोल मिलाएंगे। तो उससे क्या होगा ना, एक तो ये होगा कि जो एथेनॉल है वो पॉल्यूशन नहीं करता है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो it's quite environment friendly, right. और वो गन्ने से बनता है, गन्ने के जूस से बनता है। तो गन्ने के जूस से जो बनता है दोस्तों, वो हमारे लिए किसानों के लिए भी मतलब आगे, अ, एक प्रॉस्पेरिटी देगा, उनकी ग्रोथ के भी लिए। और गन्ने की हमारे पास कोई कमी नहीं है, गन्ने के हम, हम दे दुनिया में नंबर 1 गन्ने के उत्पादक वाले देशों में आते हैं, राइट, ठीक है ना। तो गन्ने की कोई कमी नहीं है, तो हम वहाँ से कर रहे हैं और हमको इंपोर्ट भी कम करना पड़ेगा। क्रूड ऑयल बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है इंडियन इकोनॉमी पे, तो ठीक है ना। तो उसी तरीके से अब ये जो एक जेट फ्यूल वाली है, ये एक नई टेक्नोलॉजी है। जैसे हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल बनाने जा रहे हैं तो उसमें गवर्नमेंट सब्सिडी देती ना, तो वही चीज़ है यूएस में कि जो रिन्यूएबल जेट फ्यूल है जिसको भी ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता, उसको बढ़ा के कम से कम 5 से 10% किया जाए, ताकि हम जो जेट फ्यूल है उसको मतलब उसको ही करके रिसाइकल करके उसी को यूज़ करें, राइट, ठीक है ना। तो वो टेक्नोलॉजी में पैसा लगाना पड़ता है दोस्तों, उसके लिए वही गवर्नमेंट को थोड़ा you know प्रोत्साहन देना पड़ता है, ठीक है ना। लेकिन वो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव में वो फायदेमंद बिजनेस है। तो यूएस सारे वो टारगेट कर रहा है जो जहाँ जहाँ भी उसको फायदा होता है, पहले वाइन, सोलर, तो ये सारी चीज़ें जो मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि ये जो शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव है ना, जब ये चीज़ें हो जाएगी ना तो क्रूड ऑयल की प्राइसेस काफ़ी डाउन जाएगी, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा डाउन जाएगी और क्रूड ऑयल की वैल्यू नहीं रहेगी। प्लस आपको दिख ही रहा है कि रिसेशन कितना है। और एक BREAKING NEWS मैं अलग से बता देता हूँ दोस्तों, फिर हम चार्ट पे आएंगे, चार्ट पे भी आएंगे। चार्ट में आपको एक बार दिखा देता हूँ कि चार्ट है कैसा, अभी 81.84 पे है, ठीक है ना, किस तरीके से लग रहा है। मैं 1 मंथ का चार्ट बता देता हूँ, जितने आप comment सेक्शन में लिखिए कि आप क्या सोचते हैं ये चार्ट देख के, जितने मैं न्यूज़ को आपको यहाँ पे न्यूज़ की जो इन्फॉर्मेशन है और उसका एनालिसिस देता हूँ, ठीक है ना। तो Russian oil and fuel export slumps in September. तो सबसे पहले तो मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ दोस्तों कि मैं यहाँ जो भी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो सिर्फ नॉलेज के लिए है, मेरा ओपिनियन है, मेरा research है, ठीक है ना। मैं कोई सर्टिफाइड SEBI advisor नहीं हूँ, अन-, हमको, मैं कोई financial सर्टिफाइड advisor भी नहीं हूँ। अगर आपको कोई ट्रेड करना है, अगर आपको कोई, अ, ट्रेड करना है तो आप अपने, अ, जो भी सर्टिफाइड financial advisor हैं उनसे कंसल्ट करिए, या फिर अपना खुद का research करिए और फिर ही investment करिए, ठीक है ना। क्योंकि आपके प्रॉफिट एंड लॉस के लिए और कोई जिम्मेदार नहीं, सिर्फ आप जिम्मेदार हैं।
मेरी उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैं सिर्फ यहाँ ओपिनियन शेयर कर रहा हूँ, अपने लेवल शेयर कर रहा हूँ based on the chart analysis, based on the news. अगर आपको लेवल्स अच्छे लगते हैं तो आप लेवल ले सकते हैं और फिर अपनी research करके आप फाइनल प्रेडिक्शन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो Russian oil and fuel export slumps in September. अब ये क्या चीज़ है भाई, अब ये क्या नया रायता फैला, चलो बात कर लेते हैं कि Russian export of crude oil and refined products decline substantially in September according to, हो गई होगा भाई साहब, हो गए होगा। आप तो एक तो पहले तो आप पे सैंक्शंस लगे हैं, फिर उसके ऊपर आपकी आ, मतलब आपका गुरूर जा नहीं रहा है साला। जब हम इंडिया ने बोला कि हमको सस्ते में ऑयल चाहिए तो आप दे नहीं रहे हो, तो फिर आपका एक्सपोर्ट तो नीचे जाएगा ही जाएगा भाई, भुगतो, right. In September according to petro, according to Petrologics, ये तो हम लोगों ने बचा लिया, इंडिया ने इतना ऑयल खरीद के, चाइना ने ऑयल खरीद के। अगर इंडिया ने नहीं खरीदा होता इतना रशियन ऑयल तो पता नहीं क्या होता। Okay, so according to Petrologistic, total Russian crude export average 3.15 billion barrels daily in this month, which was down by two lakh eighty three BPM. Okay, so crude oil export to Europe slump by 3 lakh, मतलब कुल मिला के नीचे जा रहा है दोस्तों, ठीक है ना। क्रूड ऑयल का नीचे जा रहा है, मतलब तो आप समझ सकते हैं, ठीक है ना, एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है। आप मुझे बताइए, अगर डिमांड होती ऑयल की तो नहीं लेते क्या? अगर डिमांड होती तो क्या इंडिया रशियन ऑयल को थोड़ा महंगे में नहीं लेता? क्योंकि अभी भी महंगा मिल रहा है, लेकिन सऊदी अरब से तो मतलब जो ओपेक कंट्री से तो सस्ता ही मिल रहा है ना, हम ले लेते हैं। क्यों नहीं ले रहे हम लोग? क्योंकि दोस्तों कमी नहीं है ऑयल की, क्रूड ऑयल की कमी है कहाँ? कहीं कमी नहीं है। पता नहीं फालतू में ये, ये पता नहीं ये क्या है जो मुझे समझ नहीं आता, ठीक है ना। क्रूड ऑयल की कोई कमी नहीं है। अब हम आ जाते हैं दोस्तों चार्ट पे, नहीं तो वीडियो हो जाएगा बहुत लंबा और नीचे आ जाएंगे बहुत सारे कमेंट्स, राइट। वीडियो देखना है तो भाई साहब भगवान को पाना होता है तो भी अपने को वैष्णो देवी जाना पड़ता है, राइट। काफ़ी सारी जगह ऊपर नीचे जाना पड़ता है, तभी जाके हमको भगवान मिलते हैं, राइट। तो मुझे लगता है कि अगर आपको पैसा कमाना है तो नॉलेज के लिए भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, पूरा वीडियो तो देखना पड़ेगा, राइट। चलिए बात कर लेते हैं, 81.97 पे आ रहा है, अब इसका क्या हालचाल रहेगा। वनडे का चार्ट देख लेते हैं, ठीक है ना। पहले इंटरनेशनल मार्केट की बात करें, वनडे का चार्ट क्या कह रहा है भाई साहब? ये कोई चार्ट है क्या? <laughs> ये तो कोई चार्ट ही नहीं, पता नहीं क्या है ये। मैं ऐसा लगता है किसी छोटे बच्चे ने जब लिखना सीखता है ना तो जैसे रंगीटे खींचता है ना वैसे खींच रखा है इन्होंने। <laughs> कोई कुछ पैटर्न नहीं है, कुछ भी नहीं है। वनडे में तो दोस्तों मुझे कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है ना। वनडे में तो मेरे को लग रहा है मैं दिमाग का दही हो गया। वन वीक का चार्ट देखते हैं दोस्तों, चलो वन वीक के चार्ट में कुछ तो नजर आ रहा है, थोड़ा बहुत कुछ तो नजर आ रहा है, ठीक है ना। तो अगर ये यहाँ से वन वीक के चार्ट से जो मुझे दिख रहा है, हालांकि मैं यहाँ पे कंफर्म नहीं करूंगा क्योंकि मेरे को वन ईयर तक का चार्ट देखना पड़ेगा, तो मैं फाइनल जब मैं वन ईयर का चार्ट देख रहा हूँ तब मैं आपको फाइनल बताऊंगा। लेकिन अभी जो दिख रहा है मुझे basis on one week chart, मुझे लग रहा है कि ये अगर 82.15 के ऊपर जाता है तो वहाँ पे एक स्पाइक हो सकता है, ठीक है ना। कि कितने लेवल के स्पाइक्स हो सकते हैं उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, ठीक है ना। तो जितने मैं ये चार्ट बनाऊँ दोस्तों फटाफट से फिबोनाची सीरीज आप जनरेट कर लीजिए, आपके उससे कैंडल वेंडल जिससे भी करनी होती है आपको, राइट। वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं साहब। हम्म, तो देखिए वैसे तो रेजिस्टेंस बहुत है, मुझे लगता है 82.15 के बाद ट्रिगर होगा ये।
हम्म, तो 82.15 के बाद ऊपर ट्रिगर होगा दोस्तों, और लेवल्स मुझे ज़्यादा लेवल्स लग नहीं रहे हैं, 83 के, 83 के अंदर ही दिख रहे हैं मुझे लेवल्स, ठीक है ना। 82.15 के बाद ऊपर सस्टेन करता है at least for 2 minutes, then I would say like, uh, levels around 83। I, I won't say like 83 को क्रॉस करेगा, लेकिन 83 के आसपास के लेवल्स आपको दिख सकते हैं 6 मंथ के। ये तो वो है ऊपर के लेवल्स। अब नीचे के लेवल्स बता देता हूँ कि नीचे के लेवल्स क्या रहेंगे, ठीक है ना। नीचे के लेवल्स में हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, नीचे के लेवल्स जो मुझे दिख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे, हम्म, देखो क्लियर कट लेवल्स दिख रहे हैं नीचे के लेवल्स पे। देखो यहाँ 82.15 के ऊपर जाता सस्टेन करता फॉर एटलीस्ट 2 मिनट्स, मैंने आपको बोला 83 के आसपास के लेवल्स लेंगे, 83 क्रॉस नहीं करेगा। लेकिन अगर यहाँ से 81.7, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, 81.7 के नीचे जाता है तो जो लेवल्स दिखेंगे, लेट मी अगेन सी, 81.75 के नीचे अगर जाता है तो मुझे लग रहा है कि आपको वापस से 80 के लेवल दिख सकते हैं, ठीक है ना। देखिए बात करते करते 82.14 पे आ गया है, 82.14 पे आ गया है। तो अब देखते हैं कि ये अगर 15 के ऊपर सस्टेन करता है 2 मिनट्स, करता नहीं करता, देखते हैं, देखिए क्या होता है इसका, ठीक है ना। तो नीचे के लेवल्स मैंने आपको दे दिए दोस्तों। अब हम जाते हैं, चलो one point eighty two point one seven पे आ गया है, राइट, अभी सस्टेन नहीं किया है, ठीक है ना। तो सस्टेन का मतलब दोस्तों ये नहीं होता 82.17 एक बार आ गया उसके बाद नीचे चला गया तो आप उसको काउंट करेंगे। जब तक 15 के ऊपर रहेगा, 15 से 120 के बीच में रहेगा, और ये देखो वापस से नीचे आ गया, ठीक है ना। तो दोस्तों मैंने आपको लेवल्स बता दिए इंटरनेशनल मार्केट के। अब मैं बात कर लेता हूँ इन, हमारे इंडियन मार्केट के, प्यारे इंडियन मार्केट के, राइट। तो यहाँ पे भी दोस्तों ये मुझे लग रहा है कि एक बहुत बड़े रेजिस्टेंस लेवल की तरफ जा रहा है दोस्तों। मैं बात कर लेता हूँ वो कौन से लेवल्स हैं। छः हज़ार वन वीक का चार्ट देख लेते हैं। सो डेफिनेटली दोस्तों 6700 के नीचे definitely there there will be a lower side, too much lower sides I would say like 6700 के नीचे आपको इजीली 6600 के लेवल्स आपको दिख सकते हैं। और ऊपर की साइड में अगर आप मुझसे पूछें, ठीक है ना, तो वन वीक के हिसाब से मुझे लग रहा है कि ये 6000, वन मंथ का चार्ट देखना पड़ेगा दोस्तों।
हम्म हम्म छः हज़ार सात सौ पच्चीस वन मंथ का दोस्तों मुझे कुछ लग नहीं रहा है कुछ खास ढंग से। हम्म सिक्स मंथ का ठीक है, वन ईयर का। तो दोस्तों यहाँ पे बता देता हूँ 6750 को अगर ये क्रॉस करता है और सस्टेन करता है एटलीस्ट फॉर टू मिनट्स तो हमको फिर से मुझे लगता है कि ज़्यादा मुझे आगे कोई लेवल्स ऐसे दिख नहीं रहे हैं, बट हाँ 6830 के लेवल्स आप वापस से देख सकते हैं, 6830 के आसपास के लेवल देख सकते हैं। लेकिन नीचे में मुझे 6700 के नीचे अगर जाता है तो 6000 अ, अ, आपको ईजिली 600 के लेवल्स देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक अलर्ट मैं बता देता हूँ यहाँ पर आपको, अगर आप कोई भी ट्रेड करें जो रिस्क मैनेजमेंट है हमारा, ठीक है ना, क्या कहता है, देखिए अब आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा कि ओपेक मीटिंग मैंने बता चुकी कि 5 अक्टूबर को ओपेक मीटिंग आने वाली है, आज है 30, ठीक है ना, कल की है छुट्टी, संडे की है छुट्टी 2, ठीक है ना, 3 4 5, ठीक है ना, तो 5 तारीख को मीटिंग होने वाली है, ठीक है ना, और 5 तारीख को ही हमारा रावण जलने वाला है, ठीक है ना, ठीक <laughs> ठीक है। तो अब क्या करना चाहिए 5 तारीख से पहले, तो अगर आप कोई ट्रेड, अगर आप कोई लेवल्स लेते हैं तो मुझे लगता है कि वो बड़े सिर्फ वन डे के लेवल्स लेने चाहिए आपको, क्योंकि अभी 5 तारीख के बाद, 5 तारीख से पहले का मतलब 3 तारीख से पूरा रायता फैलाना स्टार्ट हो जाएंगे ये लोग, राइट। 3 तारीख से पूरा रायता फैलने लगेगा, ओ ये आया सेंटीमेंट, इतना प्रोडक्शन कट करेगा, ये आई वो न्यूज़, सब जगह न्यूज़ डलेगी, देखना भी, ये सब जगह न्यूज़ डलाएंगे और इस बार बोलेंगे प्रोडक्शन कट ज़्यादा होगा, ये होगा वो होगा, वो सारी न्यूज़ आने वाली है। तो मुझे लग रहा है कि आपको दो, ये आज आज का दिन है, उसके बाद आपको एक बार थोड़ा सा चुप रह जाना चाहिए और वेट एंड वॉच करना चाहिए। देखो रोज़ रोज़ ट्रेड करना, ये अगर ये कोई, कोई मतलब स्मार्ट तरीके की वाली बात नहीं है। ट्रेड जब करना जब अपॉर्चुनिटी होती है आपके पास, समझ रहे हो, जब आपको लेवल्स दिखते हैं तब ट्रेड करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है। अगर आप इस तरीके से ट्रेड करते हो ना, देखो एक बंदा उस तरीके से ट्रेड करता है जब उसको अपॉर्चुनिटी मिलती है, और एक बंदा क्या करता है, मुझे तो रोज ही करना है, ठीक है ना। जो रोज करने वाला होता है ना दोस्तों, उसके ना लॉसेस वगैरह जो होते हैं ना वो ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वो क्या ज़बरदस्ती करते हैं। जो अपॉर्चुनिटी वाला होता है ना शायद वो कम करे, लेकिन उसकी जो प्रॉफिट मार्जिन होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है ना। तो ये क्या है कि ये आपके अंदर से आना चाहिए, ठीक है ना। कोई आपको सिखा नहीं सकता, मैं आपको सिखा नहीं सकता हूँ। ये सिर्फ अंदर से एक जज्बा आता है कि अगर आप पैशनेट हैं, अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आप सोचते हैं, इनोवेटिव तरीके से सोचते हैं कि ओके चलो मुझे ये करना चाहिए, मुझे ऐसी स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, मुझे वैसी स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, राइट। लेकिन जो सिर्फ लेवल देख के चले जाते हैं ना, जो हरी पीली नीली लाइनें देखते हैं, लाइव सेशन देखते हैं, वो देख के चले जाते हैं, उनका कुछ ना होना, वो ज़िंदगी भर उनके ऊपर डिपेंड रहने वाले हैं और उनका कुछ ना होना, ठीक है ना। तो दोस्तों यही चीज़ है, ठीक है ना। आप समझने की कोशिश करिए, स्ट्रैटेजी बनाने की कोशिश करिए, स्ट्रैटेजी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, अब जैसे ओपेक की मीटिंग आ रही है तो कोई ज़रूरी है आपको अपना सहारा लगाना है यहाँ पे, जो भी आप research कर रहे हो, जो भी जिससे भी आप एडवाइस ले रहे हो financial कंसल्टेंट से, तो कोई ज़रूरी आप सारे ही लगाओ यहाँ पे। भाई ओपेक मीटिंग आ रही है आने वाले में, तो रिस्क बहुत बड़ी है, ओपेक मीटिंग आने वाली है। कोई भी ओपेक मीटिंग हो आपको पता ही है, वो लोग तो अपना काम ही करते हैं, उन लोगों को तो प्रोडक्शन कट करना है, महंगाई और बढ़ानी है, क्रूड ऑयल और महंगे दामों में बेचना, तो उनका तो काम ही यही है, राइट, ठीक है ना। तो वो तो करेंगे ही करेंगे। तो आपको पता है कि आपको अगर ये होने वाला है, थोड़ा बहुत तो होने वाला ही है, ठीक है ना। आरबीआई की कोई रेपो हाइक आती है तो पता ही हमको इन्फ्लेशन में बढ़ने वाली है, लेकिन कितनी वो वो पता नहीं, बट होगी ये पता है, राइट, ठीक है ना। तो आपको इसीलिए चुपचाप बैठ जाना चाहिए। आज का ले लो, फिर अग-, बस सैटरडे संडे मंडे ट्यूसडे आराम से रेस्ट करो। और मंडे ट्यूसडे जब भी कोई ऐसी न्यूज़ आए और कोई बहुत बड़ा स्पाइक हो, देखो क्योंकि मुझे पता है ओपेक की मीटिंग आएगी, अगर कुछ आएंगे तो डाउन तो जाने वाला ही है, तो वो एक हमारी अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी, वहाँ पे नए लेवल्स बनेंगे, राइट। तो इस तरीके से अगर आप सोचेंगे तो आप शायद मुझे अच्छा कर पाएंगे, राइट। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। काफ़ी लोगों को वीडियो पसंद आता है लेकिन वो जाते जाते लाइक कर, लाइक का बटन दबाना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ लाइक करिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के, काफ़ी लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं लेकिन वो घंटी बजा के ऑल क्लिक नहीं करते, घंटी के बाद जो ऑप्शन आता है ऑल वो क्लिक नहीं करते हैं, उनके पास अपडेट्स नहीं आते और मुझसे पूछते रह जाते हैं सर आपके अपडेट्स नहीं आए, आपके अपडेट्स नहीं आए, आपके अपडेट्स नहीं आए। तो प्लीज़ do that, वो करिए आप और चैनल को सपोर्ट करिए। अगर आप अच्छे कंटेंट को सपोर्ट करते हैं तो आपको अच्छा कंटेंट मिलेगा। मार्केट का रूल यही है, जैसी आपकी सप्लाई होगी वैसी डिमांड होगी। अगर आप उन वीडियोस को वायरल करते हैं जिनमें कंटेंट अच्छा नहीं है, सो सिर्फ बाहर से सिर्फ, अ, अ, उनको you know attractive दिखाने के लिए कुछ भी बोल देते हैं, तो फिर आपको उसी तरह के कंटेंट मिलेंगे यूट्यूब में। जब भी आप सर्च करेंगे वायरल वीडियो जैसे आप डालेंगे तो वैसे कंटेंट मिलेंगे। अगर आप जेन्युइन कंटेंट को वायरल करना चाहते हैं तो जैसे आप, अ, वायरल सर्च करेंगे तो आपको जेन्युइन कंटेंट मिलेंगे। तो ये पब्लिक के ऊपर है, जैसी उनकी डिमांड होगी वैसी ही सप्लाई आपको मिलेगी दोस्तों। With this quote, this is Ajay and signing off. Natural gas का वीडियो आने वाला है इसके बाद दोस्तों, सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल करना ना भूलें। With this quote, this is Ajay and signing.